चलिए अगला प्रैक्टिस सेट नंबर आठवां है। पहला प्रश्न है कि माउंट आबू स्थित मशहूर दिलवाड़ा मंदिर निम्नलिखित में से किस समुदाय का पवित्र तीर्थ स्थल है? सही जवाब होगा ऑप्शन बी, जैन धर्म। दिलवाड़ा मंदिर बनवाया किसने था? तो चालुक्य शासक जो रहे भीमदेव प्रथम, भीमदेव प्रथम के जो सामंत रहे विमल शाह, उनके द्वारा बनवाया गया था। पृथ्वीराज चौहान ने किससे विवाह किया था? जो कि वह जयचंद गढ़वाल की क्या है, बेटी थी, जो कि उनका शत्रु रहा है। तो पृथ्वीराज चौहान का जो विवाह हुआ रहा संयोगिता से, ऑप्शन सी। चालुक्य वंश का जो सबसे महान शासक था कौन था? पुलकेशिन द्वितीय, ऑप्शन यहाँ बी होगा। पोलो या चौगान खेलते समय निम्नलिखित में से किस सुल्तान की मृत्यु हुई थी? Option B Qutubuddin Aibak, option A Qutubuddin Aibak की। निम्नलिखित में से किसने दीन ए इलाही आरंभ किया था? दीन ए इलाही, दीन ए इलाही अकबर, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन उग्रपंथी नहीं थे? उग्रपंथी लाल बाल पाल, इसमें सभी हैं, लेकिन जो उग्रपंथी ने गोपाल कृष्ण गोखले थे। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही जवाब होगा। अमृतसर की संधि पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? अमृतसर की संधि पर 1809 ईस्वी में। सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? सीमांत गांधी खान अब्दुल गफ्फार खान को, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से किसने 1935 की अधिनियम के बारे में कहा था, एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है? जवाहरलाल नेहरू। गणेश महोत्सव का प्रारंभ किसने किया था? Lokmanya Bal Gangadhar Tilak, option B. Yamuna नदी का उद्गम स्थान कौन सा है? यमुना नदी का उद्गम स्थान, सही जवाब होगा यमुनोत्री हिमनद के पास जो है आपका बंदरपूंछ जो है चोटी से उद्गमित होती है। अगला है आपका बारह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे सूखा स्थान है? सबसे सूखा निम्न में से। यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन सी लेह। लेह भारत में सबसे कम वर्षा का क्षेत्र है और यह भारत का सबसे शुष्क स्थल है। प्रश्न संख्या नंबर तेरह है, खनन क्षेत्र दे रखे हैं और खनिज संपदा, यहाँ पर आपको मिलान करके बताना है। काला हांडी किस लिए है? तो यह बॉक्साइट के लिए है। जावर, तो जावर जस्ता और सीसा के लिए होगा। कोलार गोल्ड फील्ड जानते हो, के जी अब देखिए वो सोना होगा। और मोशा बनी यह तांबा, तो यहाँ पर आप मिलाओगे तो वन का थ्री होगा, और बी का जो है वो फोर होगा। ऑप्शन यहाँ सी आपका सही जवाब बन जाएगा। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है थार। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही जवाब होगा। थार मरुस्थल जिसे कि ग्रेट इंडियन डेजर्ट के नाम से भी जाना जाता है और ये दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है और भारत और पाकिस्तान में क्या है, इसका विस्तार है। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी विषुवत रेखा को दो बार पार करती है? विषुवत रेखा को दो बार कौन सी नदी है विषुवत रेखा को दो बार पार करती है? तो वह कांगो नदी है, जिसे कि आप जायरे नदी के नाम से भी जानते हो। ऑप्शन यहाँ पर ही सही जवाब हो जाएगा। और ये है अफ्रीका की जो है जायरे कांगो जो नदी है, जायरे नदी, ये अफ्रीका की एक प्रमुख नदी है और यह नील नदी के पश्चात अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। यह विषुवत रेखा को दो बार काटती है। मेक इन इंडिया पहल का शुभारंभ कब किया गया था? Make in India, make in India का शुभारंभ 25 सितंबर 2014। ऑप्शन सी सही जवाब है। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी? नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी। ऑप्शन सी सही जवाब है। भारत की केंद्रीय बजट में रेल बजट का किस वर्ष विलय किया गया था? सही जवाब है वर्ष 2017 में। भारत में श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? श्वेत क्रांति का जनक ऑप्शन सी वर्गीज कुरियन को। श्वेत क्रांति ऑपरेशन फ्लड याद रखिएगा। राजकोषीय घाटा का अर्थ क्या है? राजकोषीय घाटा का अर्थ सरकार के कुल राजस्व और कुल व्यय के बीच का अंतर राजस्व घाटा। ऑप्शन यहाँ बी सही जवाब है। भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियाँ का विचार जो है वो संविधान किस संविधान से लिया गया है? अवशिष्ट शक्तियों का विचार सही जवाब है ऑप्शन बी कनाडा। संविधान का कौन सा भाग संविधान संशोधन से संबंधित है? संविधान संशोधन से संबंधित भाग है ऑप्शन यहाँ डी होगा, भाग 20। उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री ऑप्शन डी सुचेता कृपलानी। राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के सदस्य को कैसे बर्खास्त कर सकती हैं? राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के सदस्य को कैसे बर्खास्त कर सकते हैं? सही जवाब होगा प्रधानमंत्री की सिफारिश पर। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब हो जाएगा।
भारतीय संविधान के अनुसार सरकार के कितने अंग हैं? भारतीय संविधान के अनुसार सरकार के कितने अंग हैं? सरकार के तीन अंग, ऑप्शन सी होगा। कौन कौन से हैं? तो कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका। डायोप्टर निम्नलिखित में से किसकी एसआई इकाई है? डायोप्टर, ऑप्शन सी लेंस की क्षमता की इकाई। अगला है, यदि एक लोलक निर्यात में दोलन करता है तो इसकी समयावधि क्या होगी? अपवर्तित रहती है। निम्नलिखित में से बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium hydrogen carbonate, option C. Niacin जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप का एक विटामिन है, किसकी कमी से जो है ये रोग हो जाता है? तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप का एक विटामिन है विटामिन नियासिन, तो किसकी कमी से होता है ये? तो यहाँ पर सही जवाब है ऑप्शन यहाँ बी होगा, वो सही जवाब है, पेलाग्रा। निम्नलिखित में से कौन एक सही खाद्य श्रृंखला को दर्शाता है? तो यहाँ पर घास जो है वो कीट खाते हैं, कीट को मेढक खाते हैं, मेढक सर्प खाते हैं, सर्प को गरुड़ खाते हैं। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब है। अगला प्रश्न है आपका थर्टी वन नंबर मैथ का, तो इसको आप सिंप्लीफाई कर लो तो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, गुणा ही कर लो, three minus one root three plus one, और ये जाएगा तो स्क्वायर होगा, है ना, मल्टीप्लाई करोगे तो रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। अब यहाँ रूट थ्री प्लस वन का जो है होल स्क्वायर करोगे क्या, A square plus B square plus two A B, फिर प्लस लगाओगे, इसी तरह इसका मल्टीप्लाई करोगे तो रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर बनेगा, तो रूट थ्री का स्क्वायर, ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square minus two A B, तो A square plus B square यानी वन का स्क्वायर, ठीक है, वन का स्क्वायर वन ही होगा, माइनस टू ए बी। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला portion plus two A B minus two A B, ठीक है, इस तरह ये वाला पूरा कैंसिल हो गया, एक प्लस एक माइनस, ये गया अपने आप।
तो बच क्या रहा है ऊपर? ऊपर बच रहा है रूट थ्री का स्क्वायर, यानी अंडर रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होगा, प्लस वन का स्क्वायर वन होगा। इसी तरह यहाँ पर भी वही होगा same, three plus one divide by A minus B है और यहाँ पर ए प्लस बी है, तो क्या हो जाएगा A square minus B square, यानी अंडर रूट थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर बराबर, तो तीन तीन छः दो आठ, ऊपर आठ हो गया, नीचे कितना आ रहा है, तो ये हो जाएगा तीन और ये हो जाएगा एक, तो थ्री माइनस वन तो आठ बटे दो, दो चौक आठ, ऑप्शन डी सही जवाब, चार आंसर आएगा। अगला प्रश्न है कि रीता अपनी मासिक आय का पच्चीस परसेंट घर के किराए पर और जो बच रहा है यानी पचहत्तर परसेंट जो बचेगा उसका तीस परसेंट भोजन पर व्यय करती है। शेष राशि का है, शेष राशि का तीस परसेंट भोजन पर व्यय करती है। यदि वो पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये बचा लेती हैं तो उसकी मासिक आय कितनी है? मान लो आप सौ रुपये कमाते हो थोड़ी देर के लिए, क्योंकि परसेंट दिया आसान हो जाए करना। देखो सौ रुपये आप कमा रहे हो, पच्चीस परसेंट आपने खर्च कर दिया, यानी पच्चीस रुपये आपने खर्च कर दिया, पच्चीस परसेंट किसके लिए? घर के किराए के लिए, ठीक है। तो अब यहाँ पर कितना बच रहा है? अब ये बचेगा पचहत्तर रुपये तुम्हारे पास। अब जितना बच रहा है शेष राशि का तीस परसेंट आप खाने पर खर्च कर देते हो, इसका तीस परसेंट निकालो, तीस बटे सौ करो, है ना, तो इसका कितना हो जाएगा पचहत्तर दूना बीस, तीन सौ पच, यानी दो सौ पच्चीस, यानी साढ़े बाईस रुपया इधर आ गया। तो सौ में साढ़े बाईस रुपये आप कर देते हो खाने पर खर्च, भोजन पर, और पच्चीस रुपये आप खर्च कर रहे हो किस पर? घर का जो किराया है देने पर। बाकी जो बचता है वह जो है वो बावन सौ पचास रुपये बचा ले रहे हो। तो आखिर पच्चीस परसेंट आपने खर्च कर दिया किराए पर, और जो बच रहा उसका तीस परसेंट, यानी कि आपने लगभग जो है साढ़े बाईस परसेंट जो एक्चुअली में खर्च किया है ओरिजिनल राशि का। तो इसको जोड़ लो, पच्चीस ये रुपये खर्च किया आपने सौ में, और साढ़े बाईस रुपये और कितना खर्च किया टोटल? टोटल हो गया आपका साढ़े सैंतालीस रुपया खर्च सौ में। तो सौ में साढ़े सैंतालीस परसेंट आपने खर्च कर दिया, बचाया कितना होगा? तो सौ में से साढ़े सैंतालीस घटा लोगे तो बचाएगा कितना? सौ माइनस साढ़े सैंतालीस प्रतिशत बराबर हो जाएगा पाँच चार नौ, यानी कि हो जाएगा आपका साढ़े बावन परसेंट।
साढ़े बावन परसेंट आपने बचा लिया है पैसा, तो साढ़े जो बावन परसेंट है ना, साढ़े बावन परसेंट बराबर किसके है, पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये के। यदि आपको हंड्रेड परसेंट करना है इसको कि हंड्रेड परसेंट इस कितना रहा हो, भाई आपने देखा कि साढ़े बावन परसेंट हमने बचा लिया है, जो कि हमारा बावन सौ पचास रुपये बन रहा है, तो ये पूरा कितना रहा होगा, आप डिवाइड बाई साढ़े बावन से कर दोगे तो हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। बावन हज़ार पचास डिवाइड बाई बावन दशमलव पाँच परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा आपका, ये बराबर कितना आएगा, बावन सौ पचास डिवाइड बाई बावन दशमलव पाँच गुणे सौ परसेंट का मतलब एक बटे सौ होगा, एक बटे सौ ऊपर कर लोगे गुणे सौ हो जाएगा ऊपर जाके। तो टोटल कितना आ रहा है, यहाँ पर ये दशमलव लगाओगे आप यहाँ पर भी तो सौ बार जाएगा, और सौ गुणे सौ बराबर दस हज़ार। ऑप्शन यहाँ डी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है वो चार सौ तैंतीस प्लस तीन सौ बत्तीस है, नीचे वही तो यहाँ पर वैल्यू आपको सेम दिख रही, ए आप मान लो इसको और इसको मान लो आप बी, इसी तरह ए और बी है ये, और नीचे ए गुणे बी है। तो यदि आप ऊपर को सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर है और ए माइनस बी का होल स्क्वायर, बीच में माइनस है। तो यदि आप इसको देखोगे ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या होगा, A square plus B square plus two A B minus A square plus B square minus two A B होता है। अब यहाँ पर आप देखो थोड़ा और इसको सॉल्व कर लो, A square plus B square plus two A B minus A square minus B square. भाई आप ब्रैकेट खोल दोगे तो यहाँ माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जा रहे हैं, ठीक है, तो माइनस ये माइनस आया माइनस, और ये बीच वाला माइनस इंटू माइनस क्या होगा, प्लस हो जाएगा, तो प्लस टू ए बी। अब यहाँ पर देखो ए स्क्वायर और ए स्क्वायर माइनस गया, plus minus, plus B square minus B square, ये हो गया जीरो। तो यहाँ पर क्या टू ए बी और ये प्लस टू ए बी बच रहा है, तो ऊपर का जो रेशियो आ रहा क्या आ रहा, plus two A B plus two A B, यानी फोर ए बी आ रहा है ऊपर, और नीचे आप देखा क्या है कि ए इंटू बी है, ए इंटू बी, तो ए बी से ए बी गया, बच क्या रहा है फोर, फोर ही आंसर आएगा आपका यहाँ पर ऑप्शन बी। ठीक है, तो ए और बी मान लोगे तो थोड़ा थोड़ा आप जल्दी सॉल्व कर ले जाओगे, क्योंकि फार्मूला बेस पे ही तो है ये।
आगे देखो चौंतीस नंबर है और यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अंडर रूट टू है, इसके बाद अंडर यहाँ पर क्यूब है थ्री है, फिर अंडर रूट फोर है, फिर अंडर क्यूब है ये आपका फाइव, और इसमें कौन सी सबसे बड़ी संख्या होगी। तो मोटी मोटा आप देखोगे तो अंडर रूट टू की वैल्यू क्या होगी भाई, इसका भी क्या, जैसे अब चार है, चार का अंडर रूट करोगे तो उसका आधा का आधा हो जाता है। तो इस तरह आप यहाँ पर देखोगे तो वन पॉइंट समथिंग करके आता है, तो ये अपने आप में दो से कम ही है, ये भी तीन से कम ही है, तीन से बहुत कम होगा ये। तो यहाँ पर जो है आप देखोगे तो अंडर रूट फोर दिया है, इसकी वैल्यू टू आएगी, यहाँ पर यही बड़ी वैल्यू होगी। नहीं समझ में आ रहा तो आप बिल्कुल सब एकदम बराबर कर लो, उसके बाद तुलना कर लो। अब टू दिया है, अंडर रूट टू है, इसको आप लिख सकते हो टू की power one by two, under cube है ये थ्री, तो इसको आप लिख सकते हो थ्री की पावर वन बाई थ्री। इसके बाद क्या है, अंडर रूट फोर है, इसको आप लिख सकते हो फोर की पावर वन बाई टू। इसके बाद अंडर क्यूब है फाइव, इसको आप लिख सकते हो फाइव की पावर वन बाई थ्री। अब यदि हम आप सबकी घात जो है सेम कर ले जाएं, सबकी जो घात दे रखी है अगर इसको हम सेम कर लें तो हम तुलना कर लेंगे, जो बड़ा होगा वही बड़ा हो जाए। अब घातों में दिया है एक बटे दो है, एक बटे तीन है, एक बटे दो, एक बटे तीन, और यहाँ पर आप देखेंगे तो एक बटे दो है, एक बटे तीन है, फिर एक बटे दो है, एक बटे तीन है, इस तरह आप देख रहे हैं। तो यहाँ पर क्या अगर अब आप नीचे सिक्स होगा, दो तीन एलसीएम लोगे तो छः आएगा। तो इसी तरह यदि आप टू की पावर वन बाई टू को यदि हम ऊपर नीचे क्या करें, तीन से गुणा कर दें तो कोई प्रभाव पड़ने वाला है? कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि घात हमको सेम करना है। इसी तरह आप तीन ले लो, तीन को अब करना है एक बटे छः के रूप में, एक बटे तीन है तो इसको आप इधर दो से गुणा कर लोगे और ऊपर दो से गुणा कर दो, कोई फ़र्क पड़ेगा ना। इसी तरह आप फोर को ले लो, फोर है तो छः में बदलना है, एक एक बटे दो है तो छः यानी तीन से नीचे गुणा कर लोगे और तीन से ऊपर गुणा कर दिए, कोई प्रभाव पड़ेगा? कोई नहीं। इसी तरह पाँच को आप देख लो, पाँच है तीन, इसको एक बटे छः में बदलना है एक बटे तीन को, तो यहाँ नीचे दो से गुणा कर दोगे एक बटे तीन में, ऊपर भी दो से गुणा कर लो, कोई फर्क पड़ेगा ना। अब यहाँ पर आपका जो है घात वो सेम आ जा रही है। अब टू की पावर थ्री कर लो आप, तो एट की पावर वन बाई सिक्स हो गया। इसी तरह आप देख लो इसको, तो तीन तरीक का नौ हो गया, थ्री स्क्वायर का मतलब नौ, एक पावर सिक्स हो गई। अब पावर सेम आ जा रही, तुलना कर लोगे आसान से, कौन छोटा कौन बड़ा होगा। अब फोर देखो, चार चौक सोलह चौक चौंसठ, फोर क्यूब कितना हो जाएगा चौंसठ की पावर एक बटे छः। इसी तरह पाँच वाला देख लो, तो पचास पच्चीस है, दो स्क्वायर और एक बटे छः। अब यहाँ पर आपको सबसे बड़ा कौन सा दिख रहा है, बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या आपकी है ये चौंसठ वाली, ठीक है, चौंसठ, चौंसठ। और चौंसठ वाला कौन सा है, रूट फोर की वैल्यू आई है, ये निकाला गया तुलना के लिए एक बटे छः। तो इस तरह यहाँ पर आपका अंडर रूट फोर जो है सबसे बड़ी संख्या, ऑप्शन यहाँ सी सही जवाब है। अगला है, किसी कक्षा में चालीस छात्रों का औसत भार साठ किलोग्राम है। जब कक्षा में दस नए छात्र इंटर करते हैं तो औसत भार चौंसठ किलोग्राम हो जाता है। यदि पाँच नए छात्रों का औसत भार बहत्तर किलोग्राम है तो शेष पाँच नए छात्रों का औसत भार ज्ञात करना है। तो प्रश्न में आप समझ पा रहे हैं, दब जब कक्षा में दस नए छात्र शामिल होते हैं, दस नए छात्र, तो औसत पहले जो साठ था ना वह चौंसठ हो जा रहा है, यानी चालीस का औसत साठ रहा है, लेकिन दस और शामिल हो जा रहे हैं, यानी चालीस प्लस दस हो जा रहे हैं, यानी पचास छात्र, और पचास छात्रों को जो टोटल औसत आ जा रहा है वो चौंसठ आ जा रहा है। तो टोटल औसत जो है चौंसठ आ जा रहा है कितने का, पचास का। तो पचास गुणे आपने चौंसठ कर लिया, ये पचास गुणे चौंसठ बराबर किसके है, एक तो चालीस छात्रों का औसत जो साठ रहा है, तो कक्षों की जो संख्या रही होगी कितनी, चालीस गुणे साठ, ये टोटल आ गया आपका। इसके बाद दस और आए थे, तो दस में तो पाँच का आप निकाल ही दिए हैं कि पाँच नए छात्रों का औसत भार जो है वो बहत्तर है, तो पाँच गुणे बहत्तर आपने कर लिया, क्योंकि भाई चालीस ये रहे होंगे, चालीस गुणे साठ कर लिया, फिर दस और आए रहे होंगे, तो दस में तो पाँच ही दिया है, तो पाँच का हमने देख लिया, पाँच और बच रहे नए छात्र, उन्हीं का निकालना है औसत किलोग्राम। तो पाँच जो नए छात्र जो शामिल हो रहे हैं इनका यदि हम भार मान लें कि यक्स भार रहा है, पाँच जो इंटर कर रहे हैं उनका भार अगर यक्स, तो अगर ये औसत किलोग्राम कितना, पाँच जो नए छात्र हैं इनका औसत अगर आप यक्स मान रहे हो औसत, तो औसत ये इसका कितना आ रहा है पाँच का, पाँच रहे होंगे लड़के, तो पाँच जो बच्चे नए शामिल हुए हैं छात्र, इनका औसत जो है यक्स हमने मान लिया, औसत यक्स है, तो हमने पाँच से डिवाइड करके निकाला होगा औसत, है ना, तभी आया होगा यक्स। तो पाँच नए छात्रों का भार कितना होगा? तो भार हम फाइव इंटू एक्स कर देंगे तो आ जाएगा भार। तो इसी तरह इसका भी भार आप जोड़ लो, फाइव इंटू एक्स। अब यहाँ पर आप यक्स की वैल्यू पुट कर लो, यक्स की वैल्यू जो आएगी वही आंसर हो जाएगा। आप देखो कैसे चालू करोगे, चालीस गुणे साठ दिया है तो छः चौक चौबीस, यानी आपके आ गया ये चौबीस सौ। और ये दिया है कितना, पाँच गुणे बहत्तर है तो पाँच सते पैंतीस, पाँच दूनाई दस, तीन सौ साठ हो आ गया। अब ये तीन सौ साठ है, फिर प्लस पाँच यक्ष है, फाइव यक्ष। और इधर का कितना आएगा, पाँच छत्तीस, पाँच चौको बीस, यानी इधर आ गया बत्तीस सौ। तो पाँच यक्ष बराबर कितना आ रहा है, बत्तीस सौ माइनस चौबीस तीन सत्ताईस सौ साठ, सत्ताईस सौ साठ। ये कितना होगा, सत्ताईस पाँच बत्तीस होगा, चार साठ और निकालोगे तो पाँच सौ यानी चार सौ चालीस आ जाएगा। तो पाँच यक्ष बराबर चार सौ चालीस आ रहा है तो यक्ष बराबर कितना हो जाएगा, चार सौ चालीस डिवाइड बाई पाँच, पाँच अठ चालीस, पाँच अठ चालीस, अट्ठासी आएगी वैल्यू। ऑप्शन ए सही जवाब है। मैथ का हो गया कंप्लीट। अब आगे बढ़ते हैं, आ रहा है आपका हिंदी का। कवि का स्त्रीलिंग आपको बताना है। कवि का स्त्रीलिंग, कवि का स्त्रीलिंग होता है कवयित्री। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब होगा। ध्यान देना है, कवयित्री नहीं लगा के आना है, कवयित्री। आगे देखो आप, पैर का समानार्थी शब्द कौन सा नहीं है? पैर, तो पैर का जो समानार्थी होगा वह होगा आपका पद बनेगा, चरण भी होगा पैर का। और यहाँ पर जो दिया हुआ है पग, पग भी होता है समानार्थी। ये नौ दिया है तो नौ का मतलब होता है नया, ठीक है, नया नया, तो इसलिए ये जो है समानार्थी नहीं है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका सी जो है वो सही जवाब बन जाएगा। आगे देखो कौन सा शब्द बिजली का पर्यायवाची होगा। बिजली का, तो बिजली के पर्यायवाची विद्युत, क्षण प्रभा, चपला, है ना, तड़ित, दामिनी, चंचला, ये सब होते हैं। सौदामिनी भी होगा, दामिनी होगा। तो यहाँ पर आप देखिए दामिनी भी दिया है, शर्वरी भी है, तनया है, ये सब अलग अलग दिख रहे हैं आपको। शर्वरी है, रमणी है, तनया। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी जो है वो सही जवाब है। शर्वरी किसका पर्यायवाची है? तो ये जो है रात का है। तनया दिया है तो तनया आप जानते हो पुत्री का है आपका, तनया पुत्र होता, तनया पुत्री है। रमणी दिया है तो रमणी जो है ये अपने आप में स्त्री का पर्यायवाची है। उनतालीस नंबर, निम्नलिखित में अशुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। किस वाक्य की? अशुद्ध वाक्य। गौतम ऋषि की पत्नी का नाम अहल्या था। अहल्या, ठीक है, बिल्कुल। इस कार्य में बहुत विलंब हो गया। रसगुल्ला बहुत स्वादिष्ट है।
एक गुलाब की माला खरीद लेना। अब यहाँ पर आप जानते हो माला में क्या होता है, माला में एक गुलाब तो लगेगा ना, गुलाब के कई सारे जो है उसमें लगेंगे आपको फूल, तो कई गुलाबों की आवश्यकता होती है, एक गुलाब का मतलब होगा ही नहीं, ठीक है। तो गुलाब की माला खरीद लेना तब तक होता सही, लेकिन एक गुलाब लिख दिया हो गया गलत। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी होगा सही जवाब। जो युद्ध में स्थिर हो उसे आप क्या कहोगे? युधिष्ठिर। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब है। अगला आपको सिनोनिम्स बताना है, इसका पर्याय क्या होगा। एम्पल दिया है तो इसका मतलब होता है प्रचुर या पर्याप्त या काफ़ी, और इसका जो सिनोनिम्स बन जाएगा वो होगा सफिशियंट, ऑप्शन है। एंटोनिम्स आपको बताना है, बारबरिक दिया है तो इसका अर्थ होता है क्रूर, बर्बर, जंगली, तो इसका उल्टा आप बताओगे कि बिल्कुल सभ्य है ना, सिविलाइज्ड, ऑप्शन बी होगा। अगला रीजनिंग का देखो, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द का आपको चयन करना है। खराब है, अच्छा है, खाना बदूश है। तो खराब का उल्टा यहाँ बताया जा रहा अच्छा है, तो खाना बदूश का उल्टा क्या बना दोगे? खाना बदूश यानी आबाद होगा। आबाद कहाँ है? ऑप्शन यहाँ पर एक सही जवाब होगा। पहला दिए यहाँ पर सैंतालीस नंबर है कि यदि मटेरियल को आप जो है एस जेड है ना इस तरह लिखते हो तो इसी तरह आप इक्वेशन को कैसे लिखोगे। अब यहाँ पर आप जितना जल्दी भिड़ा ले जाओ, जितना जल्दी आप सॉल्व कर ले जाओ, उल्टा सीधा करके इसी में देखो आप। अब जैसे यहाँ पर यम के बाद यस है तो थोड़ा ज़्यादा दूर हो जा रहा, ए के बाद जेड आ रहा तो ये मतलब कुछ बैठ रहा आसी पास है, उल्टा सीधा करो। यहाँ पर एल दिया है, टी दिया है। अब यहाँ यदि आप देखोगे तो जेड का, जेड के बाद ए आ रहा है, ठीक है, इस तरह चल रहे हैं जेड ए, इसके बाद यल यम, यल के बाद यम आ रहा है। तो इस तरह पहले आप इक्वेशन को लिख लो, Equation T I O E N, ठीक है। अब यहाँ पर यदि हम तीसरे को देखें, तीसरा का पहला है, यहाँ पर यल का यम है पहला, तीसरा का पहला है, तो ई यहाँ पर क्या रहा होगा, तीसरा जो वर्ड है वो क्या रहा होगा, डी के बाद ई आया होगा, है ना, डी ई। अब तीसरा जो है डी ई है, अब तीसरे कौन सा डी है, तीसरे नंबर पर डी यहाँ पर दिख रहा आपको, है ना, यहाँ पर आपको डी केवल एक ही में दिख रहा है, इसी में, यही आपका आंसर हो जाएगा। अब ज़्यादा आप दिमाग लगाओ, आप सॉल्व करके देखना चाहो तो वही होगा आंसर, ठीक है। इसी देखो इस तरह आप जेड के बाद ए आ रहा है, यानी आप जो है यहाँ से जेड के बाद गिन रहे हैं ना, ए आ रहा है, तो यहाँ पर ऐसा कौन सा होगा जिसके बाद क्यू आएगा, तो यम ओ पी आता है, पी के बाद क्यू आता है, और इसी तरह यहाँ पर देखोगे तीसरा, यहाँ पर पहला है P Q R S T, S के बाद टी आ रहा है, तो यहाँ पर कौन सा ले जिससे हमारा जो है यू आ जाए। यहाँ पर यस के बाद यू, यस के बाद टी आ रहा, तो यहाँ पर किसके बाद यू आएगा, एस टी यू, टी के बाद यू आता है तो टी के बाद यू आया, देख रहे हैं उल्टा। तो इस तरह आप कर लोगे इसका सब तो आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो ऑप्शन यहाँ पर बी आपका सही जवाब बन जाएगा। आगे देखो, अर्श शिवम के पिता हैं, अर्श शिवम के पिता हैं और ध्रुव विमल का बेटा है। ईश्वर अर्श के पिता हैं, यदि शिवम ध्रुव का भाई है तो विमला का ईश्वर से क्या संबंध है। अब यहाँ पहले पकड़ो शिवम के पिता, तो हो गए शिवम। शिवम के जो पिता हैं वो कौन हैं, अर्श हैं, अर्श ये हो गए इनके पिता। इसके बाद और कुछ संबंध बन रहा है अर्श का, अर्श दिखा रहे हैं, अर्श के जो पिता हैं वो ईश्वर हैं, तो अर्श के पिता और ले जाओ आप ऊपर, किसको लिखोगे, ईश्वर, ठीक है। इनके पिता जो हो गए वो ईश्वर हो गए, ये हो गए पिता ईश्वर, अर्श के जो है हो गए पिता ईश्वर। आगे वो क्या बोल रहा है कि शिवम जो है वो ध्रुव का भाई है। शिवम कौन है, ध्रुव का भाई। ये शिवम दिख रहे हैं आपको, शिवम किसके भाई हैं, ध्रुव के। ये ध्रुव के क्या हो गए भाई, तो आपस में भाई भाई हो गए। और यहाँ पर आपने देखा कि ध्रुव जो है वो बिमला का बेटा है, बिमला, तो इनकी अम्मा होंगी, ये माता होंगी, बिमला का बेटा है। तो इसमें जो आपको निकालना है वो रिलेशन निकालना है कि बिमला जो है ईश्वर से क्या संबंध, यानी ईश्वर की जो बिमला है वो कौन लगेंगी ईश्वर की। तो ईश्वर ये है, ऊपर आप देख रहे हैं। अब यहाँ पर देखो ये दोनों हो गए ध्रुव और शिवम भाई, और ध्रुव की अम्मा है बिमला, और ये भाई हैं तो इनके पिता भी तो अर्श होंगे ध्रुव के। ध्रुव के शिवम के पिता कौन, अर्श हैं, और ध्रुव और शिवम की अम्मा बन जाएंगी बिमला। तो ये हो गए हस्बैंड वाइफ, ठीक है, ये हस्बैंड वाइफ हो गई। तो जब ये वाइफ हैं और अर्श जो है ये पति हैं, और अर्श के पिता का नाम क्या है, ईश्वर है, तो ईश्वर की विमला कौन होंगी, बहू होंगी, बहुरिया, है ना, तो पुत्र वधू, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी होगा सही जवाब। अगला प्रश्न है कि सात जुलाई का जो दिन है वह बुधवार है, तो पंद्रह अगस्त का कौन सा दिन होगा। सात जुलाई का दिन जो है बुधवार है, तो जुलाई के बाद अगस्त ही आता है, जोड़ते चलो आप। सात जुलाई है तो चौदह जुलाई को फिर बुधवार होगा, फिर चौदह में सात फिर जोड़ोगे तो चौदह सात इक्कीस, इक्कीस को फिर बुध होगा, इक्कीस सात अट्ठाईस, अट्ठाईस को फिर बुध होगा।
और उनतीस हो जाएगा बृहस्पतिवार, तीस हो जाएगा अट्ठाईस बुध, उनतीस बृहस्पति, तीस हो गया आपका शुक्रवार और इकतीस हो गया शनिवार। रविवार कौन सा दिन होगा? एक अगस्त पड़ेगा। तो एक को रविवार है एक अगस्त को, तो एक सात आठ यानी आठ अगस्त को फिर रविवार, आठ में सात जोड़ोगे तो पंद्रह आ जाएगा और पंद्रह अगस्त को ही निकालना है, तो पंद्रह अगस्त को भी क्या है, रविवार ही होगा। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब, क्योंकि छोटा है इसे निकाल सकते हो, बाकी मंथ को जोड़ के निकाल सकते हो आप। पंद्रह अगस्त का दिन हमको निकालना है। यहाँ पर आप देखिए कितने दिन है जुलाई में, इकतीस का महीना होता है तो सात के पहले छः आया तो पच्चीस छः इकतीस होता है, तो पच्चीस दिन इधर हो गया जुलाई का, और चौदह दिन इधर हो गया तो चौदह और जोड़ लो, पंद्रह अगस्त को निकालना है आपका। तो कितना आया पच्चीस और चौदह कितना होता है उनतालीस, उनतालीस को आप सात से डिवाइड करो तो सात पचे पैंतीस, प्लस फोर आ रहा शेषफल, तो प्लस फोर जब शेषफल आ रहा है और आप जानते हो सात से स्टार्ट किए थे, तो सात जुलाई को क्या पड़ रहा आपका, सात जुलाई को बुधवार है, तो इसमें चार दिन और जोड़ लो आप, तो बुध बृहस्पति शुक्र शनिचर इतवार, इतवार यानी आपका हो जाएगा चार, इस तरह भी आ जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। पचास नंबर है दोस्तों, चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी तरह से समान है, एक असमान है, उसी को आप छांट देना है। तो कान है, आँख है और नाक है। गुर्दा, तो कान आँख नाक आपके सब क्या बहरे सब दिखता है, ज्ञान इंद्रिय है सब, ज्ञान इंद्रिय है ना, इससे आप ज्ञान थोड़ा आभास करते हो। कान है सुन ले तो आँख देखते, नाक है, गुर्दा तो अंदर ही रहता शरीर की, कोई मतलब नहीं, ज्ञान इंद्रिय तो आएंगे नहीं। ऑप्शन सी आपका सही जवाब है। चलिए अगला प्रश्न है आपका करंट अफेयर्स से स्टार्ट हो रहा है कि जून 2022 में किस भारतीय प्रबंधन आईआईएम ने देश का पहला कृषि भूमि मूल्य सूचकांक लॉन्च किया है? देश का पहला कृषि भूमि मूल्य सूचकांक कौन सा आईआईएम है? तो आईआईएम अहमदाबाद है, ऑप्शन ए होगा। फरवरी 2022 में शुरू किए गए सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम सघन मिशन इंद्रधनुष फोर को राज्यों के शासित प्रदेशों के कितने जिलों में संचालित किया जाएगा? यहाँ पर सही जवाब होगा 416, ऑप्शन सी होगा। फरवरी 2022 में किस सुरंग को 10,000 फीट से अधिक ऊंचाई पर से स्थित सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग के रूप में वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड द्वारा मान्यता प्रदान की गई है? सही जवाब होगा अटल सुरंग, ऑप्शन डी। हेनले एवं पार्टनर्स द्वारा जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 क्वार्टर थ्री में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? भारत को क्वार्टर थ्री की यहाँ पर बात की गई है, सत्ताईसवां स्थान है, एटी सेवन। अगला है आपका मई 2022 में किस देश को association of Asian election authorities का अध्यक्ष चुना गया है? किस देश को association of Asian election authority का अध्यक्ष चुना गया है? सही जवाब होगा ऑप्शन यहाँ डी होगा सही जवाब, भारत। मई 2022 में कौन सा नियो बैंकिंग स्टार्टअप भारत का सौवां यूनिकॉर्न बन गया है? भारत का सौवां यूनिकॉर्न। सही जवाब है ऑप्शन बी ओपन। अगला है कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत वर्ष 2026 तक विश्व के तीसरे सबसे बड़े एथेनॉल उपभोक्ता के रूप में किस देश को पीछे छोड़ देगा? यहाँ पर सही जवाब होगा चाइना को, ऑप्शन ए होगा। अगला है आपका कि उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्किल इंडिया अंतर्राष्ट्रीय केंद्र की स्थापना की जाएगी? किस शहर में स्किल इंडिया अंतर्राष्ट्रीय केंद्र की स्थापना? सही जवाब ऑप्शन सी वाराणसी। नवंबर 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया है। इस एक्सप्रेसवे के संबंध में कौन सा कथन जो है वह सत्य नहीं है? पूर्वांचल एक्सप्रेसवे यहाँ पर पहला दिया है, 16 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा पूर्वांचल एक्सप्रेस का उद्घाटन किया गया। एक्सप्रेस की लंबाई जो है वो लगभग 341 किलोमीटर है। एक्सप्रेस वे बलिया के मंदारिया गांव तक जाएगा, तो यह बात जो है वो गलत है। ऑप्शन यहाँ सी सही जवाब है। ठीक है, सुल्तानपुर पर हवाई अड्डी भी, हवाई पट्टी भी बनवाई गई, ये भी बात सही है। बलिया के मंदारिया गांव तक बताया जा रहा, तो बलिया नहीं, ये गाजीपुर तक जाएगा। और गाजीपुर का एक गांव है हैदरिया, ठीक है, लखनऊ के चांदपुर सराय से स्टार्ट होगा और गाजीपुर के हैदरिया गांव तक जाएगा। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय पदक विजेताओं के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है, आपको बताना है। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत की तरफ से पहला पदक लवलीना बोरगोहेन ने जीता है। तो पहला पदक जो है वो लवलीना बोरगोहेन नहीं जीती थी, वो थी आपकी मीराबाई चानू जो है वो महिलाओं में जो भारोत्तोलन स्पर्धा रही उनचास किलोग्राम भार वर्ग में जीता था। ठीक है, तो ये मीराबाई चानू रही हैं, लवलीना नहीं, तो इसलिए ऑप्शन यहाँ पहला गलत है, बाकी सब सही हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका इकसठ नंबर कि अबू धाबी जो है राजधानी किसकी है? अबू धाबी, अबू धाबी जो राजधानी है वह यूएई की है, यूनाइटेड अरब अमीरात, ऑप्शन ए होगा। पुष्कर मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? पुष्कर मेला, तो पुष्कर मेला जो है प्रत्येक वर्ष जो है वो राजस्थान में जो है आयोजित किया जाता है। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी होगा। राष्ट्रीय रेल संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? राष्ट्रीय रेल संग्रहालय, तो नेशनल रेल म्यूजियम जो है नई दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन यहाँ पर ई सही जवाब होगा। इसका उद्घाटन उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार उपन्यास के लिए दिया जाता है? उपन्यास के लिए कौन सा पुरस्कार?
सही जवाब बन जाएगा बुकर प्राइज, ऑप्शन बी होगा। हजार चौरासी की माँ पुस्तक के लेखक कौन है? हजार चौरासी की माँ पुस्तक के लेखक कौन है? सही जवाब होगा महाश्वेता देवी। भारतीय संसद में कितने सदन हैं? भारतीय संसद में कितने सदन हैं? दो सदन, लोकसभा और राज्यसभा। ठीक है, आगे देखो, बाकी अगर संसद के अंग पूछा जाता तो तीन होता है, जिसमें राष्ट्रपति भी इंक्लूड हो जाते हैं। सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार, यहाँ पर सही जवाब होगा दामोदर मावजू को, ऑप्शन ए होगा। मार्च अप्रैल 2022 में इटली आयोजित पैंतीस पैंतालीसवीं जो विश्व ब्रिज चैंपियनशिप 2022 में सीनियर टीम श्रेणी में किस देश ने रजत पदक जीता है? यहाँ पर सही जवाब बनेगा आपका अपना प्यारा भारत है। गणतंत्र दिवस परेड 2022 में किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो प्यारे उत्तर प्रदेश की झांकी, ऑप्शन ए सही जवाब है। जनवरी 2022 में संपन्न टाटा स्टील शतरंज 2022 के चैलेंजर्स वर्ग का खिताब किसने जीता है? यहाँ पर आपका सही जवाब बन जाएगा अर्जुन एरिगेसी, ऑप्शन यहाँ पर ए होगा सही जवाब। बाकी सत्तर यानी इकहत्तर से लेकर के आपका जो दस प्रश्न होंगे गद्यांश पर आधारित, जो कि गद्यांश को पढ़कर आपको देना होता, पठित गद्यांश को आंसर देना होता पढ़ करके। बाकी आप टेबल और जो आपका ग्राफ है उसको आप लगाइएगा अच्छे से, आराम से, बिल्कुल केवल कैलकुलेशन करना होता। पीडीएफ का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, कमेंट बॉक्स में, वहाँ पर आपको पिन हुआ मिल जाएगा। और इसी के साथ आपका पूरा ये जो शर्ट रहा है, शर्ट नंबर एट कंप्लीट हो जाता है।